दोजार पचीस में बड़ी चुनोती है उस चुनोती को बहतर तरीके से निपटने के लिए एक बहुत ही सुजोग ब्यक्ति को परदेश द्यक्ष की जिम्मवारी दी गई है जो की संगठन में लंबे समय से काम किया है उन्हों को हमारे यहां कोई भी पद जो होता है वो पद इसी है सभी कार्जकर्टाओं को मानने वाले सब्सक्राइब कर चलने वाले सबके प्रति उनके दिल में स्नेह का भावra और कल सुबह वो दस बजे पटना एयरपोर्ट पे आएंगे और फिर पटना एयरपोर्ट से उनका स्वागत कार्चक्रम सुरू होगा जो पूरे पटना एयरपोर्ट से चलते हुए प्रदेश कर जाले में कल 11-11 बजे वो पहुंचेंगे बिहाल NDA के मुखमंत्री नितीश कुमार है और नितीश कुमार के नत्रित्म में ही हम लोग 2025 का चुनाव भी लड़ने वाले हैं आगामी बिधान सभा चुनाव 2025 को लेकर भारतिय जन्ता पार्टी एक नए चेहरे को अपने मैदान में उतारी है और दिलिव जैस्वाल तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि डॉक्टर दिलिव जैस्वाल बिहार भाजपाक के प्रदीश अध्यक्ष बनाए गए हालाकि वो इस वक्त दिल्ली में है और दिल्ली से पटना कल पहुचेंगे क्या है खास तयारी आप तस्वीरों के जड़िए भी देख सकते हैं हमारे साथ आनंद पाठक जी भी है सब क्या तयारी चल रही है और दिलिव जैस्वाल जी का नाम कितना मुकमल तोर पे जो मुहर लगा है कई नामों के बीच लगा है क्योंकि बिहार में प्रदेश अध् बनने के योग हैं लेकिन उन सब के बीच में एक सभी तरह का जो आकलन करने के बाद जो चैन किया जाता है तो हमारे यहां कोई भी पद जो होता है वो पद होता ही नहीं हमारे यहां दाइत तो होता है जिम्मेवारी होती है और वह जिम्मवारी किसी ने किसी कार्ज करता को दी जाती है इस बार दिलिप जैसवाल जी को ये बड़ी जिम्मेवारी चुकि आगामी विधान सभाद चुनाओ जैसा कि आप सभी जानते हैं कि है दोजार पचीस में बड़ी चुनोती है उस चुनोती को बहतर तरीके से निपटने के लिए एक बहुत ही सुजोग ब्यक्ति को प्रदेश द्यक्ष की जिम्मारी दी गई है जो की संगठन में लंबे समय से काम किया है उन्होंने लगबग 20 बरसों तक वह भाजपाक इन बार की सिमांचल छेत्र में किसंगंज पुर्णिया कटिहार अरीरा जैसे छेत्र में भारी बहुमत से निकाये वाले जो उन्होंने जीत हासिल की है तो आप समझ सकते हैं कि वह किस कद के भीक्ति हैं जो सबी कार्जकर्टाओं को मानने वाले सबी कार्जकर्टाओं को साथ रेकर चलने सबके प्रति उनके दिल में स्नेह का भाव रहता है इस तरह से यह जो केंद्र ने जिस प्रकार से इनका इस पद के लिए चैन किया है इस दाइतों के लिए चैन किया है हम केंद्र के अपने जो वरिस्ट नेता हैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद और अभार प्रकर्ण करते हैं अभी वो दिल्ली में है हमारे केंद्रिय नेताओं से मिलने का कार्चक्रम रखा गया है वहाँ पे कल और आज दो दिन की बैठक भी थी उस बैठक में भी वो सामील हुए हैं और कल सुबह वो दस बजे पटना एयरपोर्ट पे आएंगे और फिर पटना एयरपोर्ट से उनका स्वागत कार्चकरम शुरू होगा जो पूरे पटना एरपोर्ट से चलते हुए प्रदेश कर जाले में कल 11-11 बजे वो पहुँचेंगे रास्ते में जगह जगह पे जारों कार्ज करताओं ने स्वागत की भरपूर मजबूत तैयारी कर रखी है और एक भव्य स्वागत हमारे इसने अध्यक्ष का होगा कल जो पूरा बिहार तो देखेगा ही पूरा देश भी देखेगा एक सवाल जनता की तरफ से है कि दिलिव जैस्वाल जी अध्यक्ष तो है क्या आगामी विधानसवा चुनाव में मुखमंत्री के चेहरे के रूपे भी उतार सकते हैं क्या नहीं देखिए मुखमंत्री का चेहरा यह हमारा जो सिर्स नेत्रित है वो तय करता है साथ में मुखमंत्री चुनने का अधिकार चुनाव में जीत हासिल करने का बाद जो विधायक चुन करके आते हैं उनको होता है कि वो मुखमंत्री किसे बनाएंगे किसे चुनेंगे इसलिए अभी ये कहना उचित नहीं होगा कि मुखमंत्री का चेहरा वो होंगे लेकिन भारतिय जनता पार्टी का एक एक कार्च करता इस बिहार के मुखमंत्री बनने के योग भी है और बेहतर तरीके से बिहार को चला सकता है इसलिए कल क्या होगा ये कहना अभी थुड़ी जल्दिबाजी होगी कोई भी बिहार को मुखमंत्री नितीश कुमार है और नितीश कुमार के नित्रित्व में ही हम लोग दो हजार पचीस का चुनाव भी लड़ने वाले हैं इसलिए ये कहना अभी किसी भी तरह से उचित नहीं होगा कि पचीस में क्या होगा कल किसने जाना क्योंकि कल दिलिब जैस्वाल जी आ रहे हैं भव स्वागत होगा पुड़े पत्ना में तो रंद्वार लगाए गया है अलग-अलग जगों पर बैरिकेटिंग की गई है खास करके जो अलग-अलग चोड़ा है वहाँ पर हर विंग यानि कि महिला मोर्चा से लेके हर जग स्वागत की तैयारी होगी देखना होगा कि कल दिलिब जैस्वाल किस तरीके से अपना सक्ति प्रदर्शन भी करते हैं प तैसे कुमार गोत्तम की